तीन ही टीम है ऐसे जो आईपीएल का शुरुआत से हिस्सा रहे हैं, लेकिन आज तक खिताब उनके हाथ नहीं लगा। उनमें से दो आज भिड़ने वाले हैं, उनमें से एक अब तक इस सीजन 0 पॉइंट पे है। तो क्या दिल्ली कैपिटल्स रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर के खिलाफ अपना आईपीएल 2023 का खाता खोल पाएंगे? आइए जानते हैं युसूफ़ पठान के साथ। युसूफ़, शुक्रिया आपके वक्त के लिए। ये दोनों टीम अपनी पिछली मैच आखिरी बॉल पे हार के आए हैं। ये दोनों टीम अब तक worst economy rate bowling attacks का इन दोनों का है, और अब ये खेल रहे हैं चिन्नास्वामी जैसे हाई स्कोरिंग वेन्यू पे, तो क्या उम्मीद लगाई जा सकती है इस मैच से?
ये उम्मीद तो ये लगाई जानी चाहिए कि जो गेंदबाजी का स्तर रहा है अब तक दोनों टीम के द्वारा, तो वहाँ पे उनको थोड़ा बेहतर करना होगा गेंदबाजी का स्तर, क्योंकि बल्लेबाजी में आरसीबी के लिए तो कोई दिक्कत पैदा हुई नहीं है अभी तक चिन्नास्वामी ग्राउंड पे खेलते हुए। तो गेंदबाजी एक पहलू रहेगा जहाँ पे उन्हें अपना इम्प्रूवमेंट करना पड़ेगा दोनों टीमों को।
जी हाँ, इससे मुश्किल ग्राउंड कम ही है आईपीएल में अब तो।
बिल्कुल छोटा ग्राउंड है, विकेट सबसे अच्छा विकेट है वहाँ पे, आप सिक्सेस वहाँ पे लगते हैं, आउटफील्ड तेज है, गेंदबाजों के लिए दिक्कत होती है, बाद में ड्यू भी गिरता है, तो बहुत सारे वहाँ पे जो कहेंगे कि चीज़ें हैं वो देखनी होगी।
और ये बात युसूफ़ पठान से बेहतर कम ही बैटर्स जानेंगे चिन्नास्वामी के बारे में। इन्होंने खुद 147 बॉल्स में 14 छक्के मारे थे चिन्नास्वामी स्टेडियम में आईपीएल खेलते समय। तो बल्लेबाजी की बात करते हैं, आरसीबी की हमने बात की। अभी तक चिन्नास्वामी के जो दो मैच हैं, दोनों में विराट कोहली और फाफ डुप्लेसी दोनों ने अर्धशतक लगाए हैं। एक साफ टेम्पलेट दिखा है कि इन दोनों को लंबा खेलना है, लेकिन क्या आपको लगता है मिडिल ओवर्स में लंबे के साथ थोड़ा बड़ा भी और खेलना चाहिए ताकि चिन्नास्वामी जैसे मैदान में आप 210 के जगह शायद 220, 225 को टारगेट कर सको?
देखिए, विराट कोहली और फाफ डुप्लेसी अच्छी शुरुआत दी उन्होंने उस ग्राउंड पे, और मेरे ख्याल से वहाँ पर जितने भी मैचेस हुए तो आरसीबी के जितने भी ओपनर्स रहे विराट कोहली के साथ, तो उन्होंने बहुत ही अच्छी शुरुआत दी है उनको। लेकिन वो मिडल ओवर में जो है वहाँ पे थोड़े स्लो हो जाते हैं, जब अगर पार्टनरशिप टूटती है विराट की या उनके साथ जो भी बैटर खेलते हैं, अभी फाफ डुप्लेसी खेलते हैं, तो मिडल ऑर्डर बहुत ज़रूरी होता है कि आप एक्सेलरेट करें वहाँ पे, तेज़ी से रन बनाया जाए, क्योंकि आपके पास वो सोचने का वक्त नहीं होता। एक तो शुरुआत अच्छी हो गई होती है आपकी, तो वो आपके पास प्रेशर नहीं होता कि आपको तेज़ रन बनाना। वहाँ पे आपको एक चौका या एक छक्का लगाना होता है और साथ साथ में स्ट्राइक रोटेट होनी चाहिए, और वहाँ पे थोड़े लैग करते और सब जब एंड के ओवर है तो वो चीज़ को भी टारगेट करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जो शुरुआत देते बेहतरीन शुरुआत देते ये लोग दोनों, जब पार्टनरशिप होता है तो 100 रन 90 रन ऐसा हम पार्टनरशिप देखते हैं उनका 10 ओवर के अंदर अंदर इतना हो जाता है। तो वो नेक्स्ट जो 10 ओवर है वहाँ से उनको एक्सेलरेट करने की ज़रूरत है और तेज़ी से रन बनाए जाने चाहिए, क्योंकि छोटा ग्राउंड है, ड्यू गिरती है और 200 से 220 रन बना सकते हैं।
जो शुरुआती दौर में ये अच्छे रन बना रहे हैं उसके लिए एक कड़ी चुनौती इस बार होगी दोनों बल्लेबाजों के लिए, क्योंकि सामने वाले पक्ष में है आनरिक नोकिया, जिनका विराट और फैफ दोनों के खिलाफ काफी मजबूत रिकॉर्ड है। तो आपको क्या लगता है वो नोकिया के ओवर्स प्ले आउट करेंगे या उनके सामने भी इंटेंटफुली खेलेंगे?
देखिए, नोकिया ने बेहतर बॉलिंग की है। लास्ट मैच में भी काफ़ी अच्छा देखा हमने कि उन्होंने अच्छी गेंदबाजी की है। साथ साथ में इनके ये दोनों बल्लेबाजों के अगेंस्ट में खेलते हुए बेहतर बॉलिंग की है उन्होंने। लेकिन ये दो बल्लेबाज जो इतने एक्सपीरियंस बल्लेबाज है, तो वो ये नहीं सोचेंगे कि भाई हम सिर्फ खेल के निकाले, वो कहीं ना कहीं उन्हें टारगेट करने को भी देखेंगे, क्योंकि दोनों एक्सपीरियंस प्लेयर है, नोकिया भी एक्सपीरियंस है, तो वो नहीं चाहेंगे कि गेंदबाज हम पे हावी हो। ये दोनों बल्लेबाज चाहेंगे कि अगर हमें मौका मिले तो हम उनके ऊपर हावी होना चाहेंगे।
चलिए अब दिल्ली की बैटिंग की ओर नजर डालते हैं। कहानी काफी एक तरफा रही है। डेविड वार्नर से रन्स तो बने, लेकिन स्ट्राइक रेट का जितना जिक्र किया जाए कम है। बाकियों से रन्स भी नहीं बने। अब मिचेल मार्श वापस आ जाएंगे अपने मिनी ब्रेक के बाद। क्या करना चाहिए दिल्ली को अपनी बैटिंग को फाइनली इग्निशन देने के लिए?
नहीं, देखिए, आप कंप्लेन नहीं कर सकते कि विकेट गिर रहे हैं तो मेरा स्ट्राइक रेट स्लो है। एक्सपीरियंस प्लेयर है आप दूसरा रूप भी धारण कर सकते हैं, आप अटैक कर सकते और अटैक करके भी आप रन बनाए जा सकते हैं। विकेट तो वैसे भी गिर रही है, अगर आप एक कोशिश करें कि आपकी स्ट्राइक रेट ऊपर जाए, काउंटर अटैक करें, ताकि साथ साथ में जो इंडियन बल्लेबाज है या वो बल्लेबाज आपके साथ खेलता है तो उसको भी एक फ्रीडम मिले खेलने के लिए, और पार्टनरशिप वैसे ही बनती है। अगर आप एक एंड बोलोगे कि नहीं मैं रुकता हूँ, ये 50 ओवर का गेम तो है नहीं, ये 20 ओवर का गेम बहुत जल्दी जल्दी निकल जाता है, तो आपको काउंटर अटैक करना पड़ेगा और साथ में जो भी आपके खेल रहा है उसको भी इतना फ्रीडम देना पड़ेगा कि वो फ्रीली अपने शॉट्स खेल सके। हमने देखा अक्षर पटेल जिस तरह से बल्लेबाजी कर रहे हैं, वो अपना एक्सपीरियंस जिस तरह से एक साल से खेलते आ रहे हैं, वो झोंक रहे हैं वहाँ पे, कोशिश कर रहे हैं टीम को एक बड़े स्कोर तक पहुंचाने के लिए। तो मैं चाहूंगा उनको भी ऊपर बल्लेबाजी कराई जाए, क्योंकि जो फॉर्म में है उनका इस्तेमाल होना चाहिए ज़्यादा से ज़्यादा।
बैंगलोर की बॉलिंग की ओर वनिंदु हसरंगा की वापसी ऑब्वियसली मेजर हेडलाइन हो सकती है इस मैच की। पिछले साल वो ना सिर्फ बैंगलोर के पूरे टूर्नामेंट के सबसे सफल गेंदबाजों में से थे, लेकिन अब तक चिन्नास्वामी स्टेडियम का जो चैलेंज है स्पेशली लेग स्पिनर के लिए, वो उन्होंने फेस नहीं किया है। तो क्या लगता है वनिंदु हसरंगा चिन्नास्वामी स्टेडियम कैसे जाना चाहिए ये कॉन्टेस्ट?
देखिए, असरंगा बहुत ही बेहतर गेंदबाज है, श्रीलंका के लिए खेलते हुए भी काफ़ी अच्छा प्रदर्शन रहा है उनका, और काफ़ी लीग्स खेलते, आसपास की जगहों पे, तो वहाँ पे भी अच्छा परफॉर्मेंस रहा है उनका। लेकिन देखिए, आप कहीं पे भी कितना भी अच्छा प्रदर्शन करके आइए, लेकिन आप जब india में आते हैं तो वो एक माहौल अलग होता है। और स्पेशली आईपीएल में हसरंगा ने लास्ट सीजन बहुत अच्छा प्रदर्शन किया, लेकिन चिन्नास्वामी ग्राउंड जो है वहाँ पे उन्होंने खेला नहीं, जहाँ पे बैटिंग फ्रेंडली विकेट है, छोटा ग्राउंड है, आउटफील्ड तेज़ है। तो देखना होगा कि एक सिर्फ चहल ही एक ऐसे गेंदबाज रहे हैं आरसीबी के लिए जो सफल हुए हैं। यहाँ पे हसरंगा कितना सफल होते हैं वो देखना भी बाकी है। तो उम्मीद करेंगे, आरसीबी भी उम्मीद करेगी और आरसीबी के जो फैंस हैं वो भी उम्मीद करेंगे हसरंगा आए, गेंदबाजी अच्छी करे, जो वीक लिंक कही जाती है आरसीबी की। और वो देखिए सिर्फ गेंदबाजी में नहीं, बैटिंग में भी अच्छी चीज़ लेके आते हैं, अच्छे स्ट्राइक रेट से रन भी बनाते हैं, वो फ्लोट भी कर सकते हैं उनको, ऊपर भी बल्लेबाजी करा सकते हैं उनसे, 3-4 नंबर पे भी करा सकते हैं। और बॉलिंग तो ऑब्वियसली अगर वो अच्छा करते हैं वहाँ पे तो बहुत ही हेल्प होगी उनको।
तो दिलचस्प बैटल्स की कोई कमी नहीं इस कॉन्टेस्ट में। बैंगलोर, दिल्ली, क्या दिल्ली अपना खाता खोल पाएंगे? बताइए हमें कमेंट्स में और बने रहिए हमारे साथ T20 time out Hindi पर।